हरिओम दर्शकों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे खास कार्यक्रम वास्तु विचार विद धीरज मिड्ढा में। दर्शकों, इस खास प्रोग्राम का एकमात्र उद्देश्य आपको वास्तु से संबंधित जानकारी देना है। वास्तु के किन नियमों का आपको पालन करना चाहिए जिससे आपके घर में सुख समृद्धि का वास हो सके। दर्शकों, यदि आपका कोई वास्तु से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप लाइव प्रोग्राम में प्रश्न कर सकते हैं। आपकी कमेंट को लिया जाएगा, आपको उत्तर देने का प्रयास किया जाएगा इसी प्रोग्राम में। आज का जो टॉपिक है वह है घर में, दुकान में, फैक्ट्री में, ऑफिस में मंदिर की, मंदिर बनाने की, मंदिर रखने की, पूजा स्थान बनाने की, पूजा घर की क्या सही दिशा है और आपको पूजा करते समय किन दिशाओं की तरफ मुख करना चाहिए और आपको पूजा करते समय किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। दर्शकों, इस प्रोग्राम को पसंद आने पर लाइक और शेयर जरूर करिएगा ताकि आपके लिए रोजाना कुछ ना कुछ ऐसी जानकारी लेकर आएं और जिस जानकारी का प्रयोग आप करें और लाभ उठाएं। चलिए, यदि आपका कोई प्रश्न हो तो आप प्रश्न कर सकते हैं, आपके प्रश्न को लेने का प्रयास किया जाएगा। सबसे पहले दर्शकों बात करते हैं घर में जो मंदिर है उसकी दिशा क्या हो। देखिए, सब मंदिर और जहां हमने पूजा करनी है वह हमारे घर का बड़ा पवित्र स्थान होता है। हम चाहते हैं कि वो साफ सुथरा हो, हम चाहते हैं कि वो पवित्र हो, हम चाहते हैं कि उस स्थान पर पूजा करने का आपको फल प्राप्त हो, आपकी पूजा आपके इष्ट देव को प्राप्त हो, यानी कि वहां तक पहुंच सके आपकी प्रार्थनाएं। तो उसके लिए जो सबसे बेस्ट, सर्वोत्तम जो दिशा है वह है नॉर्थ ईस्ट, उत्तर पूर्व, उसके बाद पूर्व दिशा। और फिर अगर आपके पास नॉर्थ ईस्ट में भी जगह नहीं है मंदिर बनाने के लिए, पूर्व में भी नहीं है, तो आप उत्तर दिशा का चयन कर सकते हैं। इन तीनों यानी कि दोनों दिशाएं और तीसरा जो ये कोण है, यहां पर आप जिसे हम ईशान कोण कहते हैं, वहीं पर ही आपको पूजा करनी चाहिए। वही सबसे पवित्र कोना है, वही सबसे मतलब अच्छी दिशाएं हैं पूजा कर घर बनाने के लिए, मंदिर बनाने के लिए। आपके घर कोई, आपके पास कोई ज़्यादा बड़ी जगह नहीं है, आपने अपने ड्राइंग रूम में अगर बनाना है मंदिर तो भी आप ड्राइंग रूम में भी ईशान कोण में, उत्तर में या फिर पूर्व दिशा में मंदिर बनाएं, मंदिर आप लगा सकते हैं। दर्शकों, मंदिर लगाते समय, पूजा करते समय आपने देवी देवताओं की जो प्रतिमा है, चित्र है, वह आपने इस प्रकार से स्थापित करनी है या फिर रखनी है कि जिससे आप जब पूजा करें तो आपका जो मुख है वह पूर्वाभिमुख होना चाहिए या उत्तराभिमुख होना चाहिए।
काफ़ी लोगों को यह कंफ्यूजन होती है कि देवी देवता को जब हम जब हम पूजा करेंगे और पूर्व दिशा की तरफ़ देखेंगे तो फिर देवी देवता की तस्वीर तो दक्षिण दिशा की तरफ़ या फिर पश्चिम दिशा की तरफ़ हो जाएगी। उनको देखने दीजिए, उन्हें फ़र्क नहीं पड़ता, वो कहीं भी देख सकते हैं। आपको फ़र्क पड़ता है। आपने जब भी पूजा करनी है तो आपने अपना जो चेहरा है, अपना जो मुख है, वो पूर्व दिशा की तरफ़ या फिर उत्तर दिशा की तरफ़ रखना है। ईशान कोण की तरफ़ भी आप रख सकते हैं। जल्दी आपने अपने मंत्रों की सिद्धि करनी है तो आप पूर्व दिशा की तरफ़ बैठे। पूर्व दिशा ज्ञान की दिशा है दर्शकों, ईशान कोण ज्ञान की, ज्ञान का कॉर्नर है। उत्तर से हमें अपॉर्चुनिटीज मिलती हैं, उत्तर से हमें धन मिलता है, उत्तर से हमें सकारात्मक ऊर्जाएँ ऐसी मिलती हैं जिससे हम चार्ज हो सकते हैं, जिससे हम, हमारी जो डर्टी एनर्जीज हैं वो क्लियर हो जाती हैं। तो पूर्व दिशा की तरफ़ अगर आप बैठकर मंत्र सिद्धि करते हैं, पूर्व दिशा की तरफ़ पूर्वाभिमुख होकर पूर्व दिशा की तरफ़ मुँह देखते हुए, तो आपका मंत्र जल्दी सिद्ध होता है। आप पूजा करते हैं, आपकी पूजा जल्दी फलित होती है। चलिए, यह तो था कि कहाँ आपने स्थान देना है और कहाँ आपने किस दिशा में मुख करके पूजा करनी है। अब आपको बताते हैं कि आपने मंदिर में क्या नहीं रखना है। दर्शकों, जो भी मूर्तियाँ बहुत ज़्यादा डैमेज हो जाती हैं, कई बार गिर जाती हैं, हाथ से छूट जाती हैं, उनकी साफ सफाई करते समय मिट्टी की होती हैं, खंडित हो जाती हैं, उन खंडित मूर्तियों को आपने अपने मंदिर में नहीं रखना है, आपने उन्हें जल प्रवाह करना है। काफ़ी लोगों की आदत होती है कि अपने घर से मूर्तियाँ उठाएँगे, कैलेंडर उठाएँगे और जाके किसी मंदिर के पास या फिर मंदिर के परिसर में, उनके प्रांगण में, या फिर जहाँ कोई पीपल का पेड़ दिखेगा वहाँ पर रख के आ जाएँगे। अब बताइए आप, ये कौन सी, मतलब पता नहीं कहाँ से आपको चलन पता लग गया कि ऐसे करना चाहिए। ऐसे बिल्कुल नहीं करना चाहिए, इससे दोष लगता है। आपको उन मूर्तियों को जल प्रवाह करना चाहिए, जल प्रवाह करना चाहिए। किसी पीपल के पेड़ के नीचे रख के आ जाना, अब वहाँ से कौन ले जाएगा? आपने तो वहाँ अपना जाके छोड़ा है और सोचा कि मैं तो वास्तु से शुद्ध हो गया। पाप लगता है, नहीं करना है आपने ऐसा। ना ले जाइए अपने घर की मूर्तियों को और पीपल के पेड़ के नीचे रखने के लिए या फिर किसी मंदिर में जाकर रखने के लिए। वो क्या करेंगे वो पुजारी? उनके पास पहले ही अपना इतना रोजाना जो भी अवशेष होते हैं पूजा की सामग्री, वो जल प्रवाह करने होते हैं। आपकी भी मूर्तियां लेके जाएँ और बाहर चढ़ाते हैं आप अपने ऊपर, तो इसलिए आपने जल प्रवाह कर देनी है।
अग्नि का स्थान साउथ ईस्ट है, दक्षिण पूर्व है। तो जब भी आप बैठें तो अपने दक्ष सामने दक्षिण पूर्व की तरफ, जब आप पूर्व दिशा की तरफ मुख करके बैठेंगे ना, तो भी आप दक्षिण पूर्व अपने मतलब दाहिने हाथ की तरफ आपने घी का दीपक या जो भी आपने अग्नि प्रज्वलित करनी है या फिर आपने धूप अगरबत्ती लगानी है वो रखनी चाहिए। जल आप भरकर रखते हैं, कलश रखते हैं आप अपने मंदिर में, अपने पूजा स्थान पे, तो आपने लेफ्ट हैंड साइड में रखना है, यानी कि आपने ईशान कोण उत्तर की तरफ वहां आपने रखना है जल को। कई बार नॉर्थ ईस्ट की तरफ हम लोग धूप अगरबत्ती वगैरह दीपक वगैरह लगा देते हैं और पात्र जो है हमारा जल से भरा हुआ वह अग्निकोण में हो जाता है, तो ऐसे डिस्टर्बेंस होता है। चलिए, ये पॉइंट भी आपको बता दिया गया है दर्शकों। इसी के साथ हम लोग एक बात और भी डिस्कस कर लेते हैं। काफ़ी लोगों की यह प्रश्न रहता है कि जब हम पूजा करते हैं तो काफ़ी बार हमारा हाथ जल जाता है, माचिस की तीली जलाते हुए, मतलब जब हम प्रज्वलित कर रहे होते हैं दीपक को, ऐसा हो जाता है, तो क्या ये अपशकुन है? कोई अपशकुन नहीं होता, आप इसे ऐसा ना समझें। आप अपनी कुंडली में मंगलदेव की स्थिति को चेक करें। यदि आपकी जन्म कुंडली के अंदर या फिर आपके घर के अंदर दक्षिण दिशा, साउथ ईस्ट, दक्षिण पूर्व, यह कहीं ना कहीं अगर डिस्टर्ब हो रहा होता है तो ही ऐसी घटनाएं घटती हैं। आग, अग्नि से, चोट से व्यक्ति को नुकसान होने के योग बनते हैं। तो आप अपनी कुंडली में देखें, नहीं भी कुंडली जानते हैं, नहीं दिखाना चाहते किसी को, तो आप मंगलवार के दिन दो चार रुपए के पताशे लेकर अपने सर से सात बार उल्टा घुमाकर, हे मंगलदेव मेरी भूल चूक को माफ़ करें, और उसे सूर्य अस्त से पहले पहले जल प्रवाह कर दीजिए। ऐसा आप दो चार मंगलवार करें, उससे आपको कुछ शुभता देखने को मिलेगी। दर्शकों, अभी के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे किसी नए वास्तु के टॉपिक के साथ। तब तक बने रहे आप हमारे चैनल के साथ। यदि आपका कोई प्रश्न है तो आप कमेंट कर सकते हैं, आने वाले वीडियोस में उसी प्रश्न को लिया जाएगा और आपकी जिज्ञासा को शांत किया जाएगा। हरिओम हरिओम हरिओम।